Hello everyone, welcome to DexterChem. आज हम लोग बात करने जा रहे हैं types of reactions of free radical की। तो बेसिकली रेडिकल्स जो होते हैं, जिनका जनरेशन हमने लास्ट क्लास में देखा था, इस क्लास में हम लोग उनकी टाइप्स ऑफ रिएक्शन देखेंगे कि रेडिकल कौन-कौन सी रिएक्शंस में जा सकते हैं। तो पहली रिएक्शन उसमें है रेडिकल कॉम्बिनेशन, दूसरी है डिस्प्रोपोर्शनेशन और तीसरी होगी रीअरेंजमेंट। तो सबसे पहले जो जरूरी है वो है रेडिकल कॉम्बिनेशन। ठीक है, तो रेडिकल कॉम्बिनेशन से लेक्चर को शुरू करते हैं। तो हेडिंग डालो सब लोग, क्या कि जो टाइप्स ऑफ रिएक्शंस है उनमें सबसे पहली रिएक्शन कौन सी करनी है हमें, रेडिकल कॉम्बिनेशन रिएक्शन करनी है। ठीक है, ठीक। तो रेडिकल कंबाइन करके क्या बनाएंगे, radical will combine with each other to form stable product. तो लिख देते हैं the radicals, the radicals will combine with each other, with each other to form, लिखते चलो साथ साथ, स्टेबल प्रोडक्ट। क्या करेंगे, कंबाइन करके स्टेबल प्रोडक्ट बनाएंगे। ठीक है, अब ये कंबाइन करके स्टेबल प्रोडक्ट बनाएंगे कैसे, इसके बारे में अगर बात करनी हो तो जैसे अगर हम कोई रेडिकल एल्काइल रेडिकल ले लें आर, अगर हम कोई एल्काइल रेडिकल आर ले लें, ठीक, तो ये दूसरे आर रेडिकल से कंबाइन करके क्या बना देगा, आर आर बना देगा। तो ऐसे रिएक्शन को हम कहते हैं क्या, डायमराइजेशन कहते हैं। क्या कहते हैं इसे, डायमराइजेशन हो गया। क्या हो गया इसका, डायमराइजेशन हो गया। ठीक, तो रेडिकल आपस में कंबाइन हो गए, क्या बना दिया, आर आर बना दिया। अब हो सकता है कि ऐसा भी हो कि एक रेडिकल जो हमने लिया वो आर हो और दूसरा कैसा हो, वो आर प्राइम हो। एक आर हो और दूसरा कैसा हो, आर प्राइम हो। जब R radical R prime radical से बनेगा तो देखो कितनी पॉसिबिलिटी आ सकती है। ये ध्यान से समझने वाली बात है, जरा ध्यान से देना देखना कि जब आर आर से कंबाइन हो रहा था, सिंपल बात थी, तो एक बन गया था प्रोडक्ट। जब आर आर से कंबाइन होगा तो क्या बनाएगा, या तो आर आर बना दे, या फिर आर डैश और आर डैश बना दे, या फिर आर डैश और आर बना दे। ठीक है, तो ये क्या हुआ, ये डायमराइजेशन हुआ एक तरह का। ठीक, ये डायमराइजेशन हुआ दूसरा तरह का, और ये कैसे हो गई, ये क्रॉस हो गया, ये क्रॉस प्रोडक्ट बना। क्रॉस प्रोडक्ट का मतलब क्या है, क्रॉस प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है कि एक दूसरे से कंबाइन कर गया, तो ये क्रॉस प्रोडक्ट बन गया। ठीक, तो ध्यान से बात को नोट करो आराम से कि देखो जब रेडिकल कंबाइन कर रहे हैं तो कंबाइन करने के दो तीन तरीके हो सकते हैं। मतलब कंबाइन करने के प्राइमरी तो अभी हम एक ही तरीका देख रहे हैं कि आर आर से कंबाइन किया तो आर आर बन गया, लेकिन जब आर डैश ने आर रेडिकल से कंबाइन किया तो आर डैश आर से कंबाइन हो सकता है, आर आर से कंबाइन हो सकता है, और आर डैश और आर डैश भी आपस में कंबाइन हो सकते हैं। तो ये दोनों कैसे हैं, ये दोनों तो डायमराइजेशन वाले हैं, यहाँ चाहो तो लिख लो।
ये तो डायमराइजेशन वाला काम हो रहा है ना, जो ऊपर हुआ था वही हो रहा है, और बाकी ये कैसा प्रोडक्ट बन रहा है, ये क्रॉस प्रोडक्ट बन रहा है, ठीक। सिंपल सी बात है, इसमें कोई दिक्कत की बात है नहीं, आराम से नोट करो, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ तक बात क्लियर हो गई, हेडिंग डाल ली होगी तो ये बात क्लियर हो गई होगी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब आर आर कंबाइन हो गया, इसी तरह से अगर हम चाहें तो हम और लोगों को भी कंबाइन कर सकते हैं। मान लो कि हम आर रेडिकल से आई रेडिकल कंबाइन करने की कोशिश करें, ठीक, आर रेडिकल से आई रेडिकल कंबाइन करोगे तो क्या बन जाएगा, या तो आर आर बन जाएगा, या आर आई बन जाएगा, या फिर आई टू बन जाएगा, कुछ भी हो सकता है भाई, ये तो सिंपल सी बात है। जैसा लास्ट स्लाइड में लिखा था वैसे ही कर लिया इसमें, इसमें तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, किसी को भी होनी भी नहीं चाहिए इसमें तो दिक्कत की बात। अब आगे बात करें, ठीक है, ये तो आसान बात है ना। देखो जब रेडिकल रेडिकल से कंबाइन कर रहा है तो पॉसिबिलिटीज के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं, ठीक है। अब जब हम पॉसिबिलिटीज के बारे में चर्चा कर रहे हैं तो थोड़ा सा और आगे बढ़ के चर्चा करते हैं कि जैसे अगर हम मान लो कि एग्जाम्पल के लिए क्या करें, हम तीन रेडिकल ले लें एक साथ, सी एस थ्री रेडिकल ले लिया, मिथाइल रेडिकल ले लिया, इथाइल रेडिकल ले लिया और C S three, C H two, C H two radical ले लिया, नॉर्मल प्रोपाइल रेडिकल, तीन तरह के रेडिकल ले लिए। अब क्या क्या हो सकता है, पॉसिबिलिटी लिखोगे भाई अपने आप, अपने आप लिखने की कोशिश करो तो क्या हो सकता है, प्रोडक्ट लिखते हैं, क्या हो सकता है कि C S three C S three से कंबाइन कर जाए सीधे, सी एस थ्री किससे कंबाइन कर जाए, सी एस थ्री से कंबाइन कर जाए, C H, C H two, C H two, C H two, C H three बन जाए, यानी कि जब इथाइल रेडिकल आपस में कंबाइन करे तो एन ब्यूटाइल बना दे, और इसी तरह से जब प्रोपाइल रेडिकल बनाए तो क्या बना दे, ये आपस में कंबाइन हो जाए। ये बात तो आसान बात है, सबको डायमराइज करा दिया। अब क्रॉसओवर प्रोडक्ट कैसे बनाएँगे भाई, जब देखो क्या हो सी एस थ्री और ई टी आपस में कंबाइन हो जाए, सी एस थ्री रेडिकल यानी मिथाइल रेडिकल और इथाइल रेडिकल आपस में कंबाइन हो जाए। जब मिथाइल रेडिकल और इथाइल रेडिकल मिलेगा तो आपस में ये दोनों जुड़ेंगे, ये दोनों जुड़ेंगे तो क्या बन जाएगा, प्रोपाइल बन, प्रोपेन बन जाएगा। बोलो भाई, प्रोपेन बन गया। अब ethyl radical N propyl radical से भी जुड़ सकता है तो क्या बना देगा, पेंटेन बना देगा, ठीक। और एन प्रोपाइल जब सी एस थ्री से रिएक्ट करेगा तो जो बनाएगा वो ध्यान से देखना क्या बनाएगा, ब्यूटेन बना देगा। जब एन प्रोपाइल मिथाइल से जुड़ेगा तो क्या बना देगा, ब्यूटेन। और ब्यूटेन तो रिपीट बना लिया हम लोगों ने, ब्यूटेन क्या बन गया, रिपीट बन गया ना यार, देखो ध्यान से, ऊपर भी तो बनाया था इथाइल के रेडिकल से, तो ये अलग अलग तो दिखाई देगा नहीं, तो हमें कितने रेडिकल दिखाई देंगे, हमें केवल प्रोडक्ट दिखाई देंगे। कितने काउंट करोगे तो एक, दो, तीन, चार और एक पांच प्रोडक्ट मिलेंगे हमें। कितने प्रोडक्ट मिलेंगे, पांच प्रोडक्ट मिलेंगे। इसमें ये बात आसानी से समझ में आनी चाहिए, नोट करते हुए चलो।
कि इसमें प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। ठीक, पाँच प्रोडक्ट अलग अलग तरह के मिल गए। तो हम क्या कर रहे हैं कि जब भी रेडिकल आ रहा है तो हम क्या कर रहे हैं, या तो वो अपने आप से कंबाइन हो या अपने पड़ोसी दूसरे रेडिकल से कंबाइन हो सकता है, यही प्रोबेबिलिटी हम सारी लिख रहे हैं। ठीक है, तो तुम्हें एक और क्वेश्चन दे देते हैं, लिख के देखो भाई, ये ये क्लियर है यहाँ तक? ध्यान से देखना कि बना कैसे। यहाँ से ध्यान से देखोगे तो ये बना कैसे, ये देखने के लिए तुम अगर चाहो तो इसे ऐसे देख सकते हो कि देखो जैसे ये सी एस थ्री है, ये सी एस थ्री से सी एस थ्री बना, ये यहाँ पे आ गया क्या C S three C S two, C S three C S two से क्या आ गया, ये C S three C S two C S two C S three आ गया। ठीक, फिर सी एस थ्री कहाँ गया, C S three C S two C S two radical था जिससे ये बन गया अपना, और फिर ये दोनों आपस में कंबाइन हुए, कौन कौन से, इसमें ये और ये कंबाइन करके, यानी मिथाइल और इथाइल कंबाइन करके हमने क्या बना दिया, प्रोपाइल बना दिया। फिर इथाइल को कंबाइन करके क्या बनाया, इथाइल कंबाइन करके हमने क्या बना दिया, C S three C S two और इथाइल और एन प्रोपाइल को कंबाइन करके हमने पेंटेन बना दिया। ठीक, सिंपल सी बात है, ज्यादा इसमें प्रॉब्लम की बात है नहीं। ठीक, आगे बात करते हैं, नोट कर लिया होगा ये तो आसानी से, इसमें कोई दिक्कत किसी को भी नहीं आनी चाहिए। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। अब अगर एक नया सवाल लिख लिया जाए, थोड़ा मोटा कर लेते हैं मार्कर, अगर एक नया सवाल लिख लिया जाए तो हम मान लो यहाँ पे लिख लें C H two double bond C H single bond C H two और यहाँ पे रेडिकल बना दें और इसका नंबर रख लें कार्बन फोर्टीन। ठीक, कार्बन फोर्टीन रख लिया तो अब इससे बताओ कितने प्रोडक्ट बनेंगे, इससे प्रोडक्ट बनाने कितने बनेंगे, बनाने की कोशिश करो, ट्राई तो करो ही कम से कम एक बारी कि क्या क्या बन सकता है इससे। अब इससे देखो, या तो ये अपने आप से ही कंबाइन हो जाए, डायमराइज हो जाए। जब ये डायमराइज होगा तो क्या बनाएगा, डायमराइज होकर क्या बनाएगा, C H two double bond C H single bond C H two, यहाँ पे आ जाएगा फोर्टीन, यहाँ पे आ जाएगा सी एच टू फोर्टीन और यहाँ पे C H double bond C H two, जैसा था वैसे ही जोड़ के लिख दिया यार एक आराम से, कोई दिक्कत नहीं इसमें। ये तो आसान बात है ना कि जो जैसा था उसे वैसे ही जोड़ के लिख दिया। ठीक, दूसरी बार क्या हो सकता है कि अगर ध्यान से देखोगे तो तुम्हें यह दिखाई देगा कि ये रेडिकल ये रेजोनेंस में भी इन्वॉल्व है। जब इसका हम रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाएँगे तो कैसे बनाएँगे, सी एच टू पे यहाँ पे रेडिकल आ जाएगा, ये सी एच हो जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा सी एच टू, तो ये फोर्टीन तो यहीं पे रहा। कार्बन फोर्टीन का मतलब क्या है, कार्बन फोर्टीन का मतलब है रेडियो एक्टिव कार्बन। कार्बन फोर्टीन का मतलब क्या है, कार्बन फोर्टीन का मतलब है रेडियो एक्टिव कार्बन। ठीक है, बात समझ में आनी चाहिए आसानी से। तो जब ये कंबाइन करेगा तो यार ये कंबाइन कैसे करेगा देखना जरा। जब ये कंबाइन करेगा तो ये बनाएगा C H two double bond single C H single bond C H two single bond C H two C H double bond C H two और इसमें कार्बन फोर्टीन जो आएगा वो किनारे आ जाएगा।
क्योंकि इस बार रेडिकल कहां पे है, सी एच टू पे है, तो ये किनारे आ गया। अब ये दोनों अगर कंबाइन कर जाएं तो क्या सिचुएशन बनेगी, इन दोनों के कंबाइन करने से क्या बनेगा, बनाओ। इन दोनों कंबाइन करने से देखो ये बन रहा है क्या कि C H two double bond single bond C H two पे फोर्टीन आ गया, और यहां से कंबाइन हुआ तो C H two C H double bond C H two आ गया, यहां फोर्टीन आ गया। देखो हम लोगों ने सारी प्रोबेबिलिटी लिख ली, मतलब सारे पॉसिबिलिटी लिख ली, प्रोबेबिलिटी की जगह रादर देन पॉसिबिलिटी लिख ली। तो हमने रेडिकल को रेजोनेंस करा के भी देख लिया, ठीक है। आराम से देखो यार, बिल्कुल क्लैरिटी से समझ में आनी चाहिए बात। अब तो यार ब्लैक स्क्रीन भी कर दी है, कमेंट करके बताना कैसा लग रहा है ब्लैक स्क्रीन में, ठीक है। मैं ठीक दिख रहा हूँ? <laughs> ठीक, ब्लैक स्क्रीन भी कर दी तुम्हारी आंखों में ग्लेयर बचाने के लिए यार, इसीलिए थोड़ा सा डिले हो रहा था मेरे को। ये ठीक है, चलो डन। अब लिख लिया तो एक सेंटेंस लिख देते हैं, यहां तक बात कंप्लीट हुई तो एक सेंटेंस लिख देता हूं जिसे नोट कर लो कॉपी में बढ़िया से, क्या कि अगर रेडिकल रेडिकल जनरेट हो रहे हैं और वो डाई रेडिकल जनरेट हो जाएं, डाई रेडिकल अगर जनरेट होते हैं तो इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन जो होती हैं वो फास्टर होती हैं। भाई अपने खुद से कंबाइन होना ज्यादा आसान काम है रादर देन किसी और से कंबाइन करने से। किसी और से जब कंबाइन हो गए तो क्या हुआ, एंट्रोपी भी कम हो जाएगी। भाई तुमने दो रेडिकल अलग अलग थे, वो आपस में अगर इंट्रामोलिकुलर कंबाइन करेंगे तो दिक्कत नहीं, लेकिन अगर किसी दूसरे को पकड़ लिया तो क्या करेंगे, एंट्रोपी कम कर देंगे। तो जब भी रिएक्शन में डाई रेडिकल बनेगा तो डाई रेडिकल क्या करेगा, डाई रेडिकल खुद को इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन में ले जाएगा और आसानी से रिएक्शन कर लेगा। ठीक, तो लिख देते हैं इस बात को, लिखते हैं if during reaction diradical is formed, diradical is formed, अगर डायरेडिकल बना तो क्या होगा, डायरेडिकल बना तो क्या होगा, generally the reaction will go via, go via intramolecular reaction, intramolecular reaction. Reaction कैसे जाएगी, इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन के थ्रू जाएगी। इंट्रामोलिकुलर मतलब वो अपने से ही दूसरे, अपने जैसे दूसरे से ही कंबाइन हो जाएगा। ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए।
और इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन हमेशा इंटरमोलिकुलर रिएक्शन से फास्ट होंगी अगर इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन में कितने मेंबर की रिंग बन रही हो, सिक्स मेंबर की। तो अब हम पूरी रिएक्शन मैकेनिज्म में इस बात का ध्यान रखेंगे कि जब भी छह मेंबर की रिंग बन रही हो, पाँच मेंबर की रिंग बन रही हो, तो हम उसे प्रेफरेबली बनाएँगे। इनफैक्ट अगर रेडिकल के केस में तो तीन चार पाँच छह की बन रही हो तो हम बनाएँगे, छह से ज्यादा बड़ी रिंग को नहीं बनाएँगे। तो हम कहेंगे कि जब भी इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन होनी हो तो छह मेंबर की रिंग अगर बन रही हो तो छह मेंबर तक की रिंग इनफैक्ट अगर बन रही हो तो उसे बना देना, ठीक। तो लिख लेते हैं, intramolecular reactions are generally faster than intermolecular reactions. तो लिख लेते हैं intramolecular reactions are generally faster than intermolecular reaction, intermolecular reactions. क्या होगा कि intramolecular reaction generally intermolecular reaction से फास्ट होंगी up to six membered ring formation, six membered ring formation. ये बड़ी ही इंपॉर्टेंट बात है जो मैंने लिख दी है पूरी, तुम सब लोगों ने भी नोट्स बनाने शुरू कर दिए होंगे। और यार कई लोग कमेंट करके ये कर रहे थे ना कि किसी बुक का हमें वो चाहिए, क्या कहते हैं, होमवर्क। होमवर्क बेटा अभी दूँगा मैं, खुद ही दूँगा। टेलीग्राम चैनल को जरूर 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 मतलब ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहाँ पे ही होमवर्क मिलेगा तुम्हें, और मैं होमवर्क दूँगा, खुद ही सेलेक्टेड क्वेश्चन दूँगा तुम्हें, बुक से नहीं दूँगा, खुद अपने पास से दे दूँगा, डीपीपीज दूँगा, मेरे पास बहुत सारे हैं, परेशान मत हो, ठीक है। तो मैं क्लास वाइज देता जाऊँगा, लेकिन मेरे को पहले थोड़ा पढ़ा लेने दो, जब दो तीन क्लास और हो जाएँगी तब फिर होमवर्क दूँगा, जिससे कि कम से कम एक रेडिकल वाला पोर्शन तुम कवर तो कर पाओ, थोड़ा सा सवाल लगा पाओ। तीन चार सवाल देने से कोई फायदा भी नहीं होगा, ठीक। तो होमवर्क को मैं क्लास में इतने सारे सवाल लगा रहा हूँ, क्लास वाले सवाल क्वेश्चंस को दोबारा करना है, ठीक है ना। ये लिख लिया, तो हम लोग आगे बढ़ सकते हैं, गुड टू गो है। ये बात दोनों भाई इंपॉर्टेंट है, इन बातों का ध्यान रखना, इसे स्टार बना लेना, ठीक। ये बात इंपॉर्टेंट है, इसका ध्यान रखना, ठीक, इस बात का ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट बात बताइए इसलिए, क्योंकि छह मेंबर तक ही बनाएँगे, ध्यान रखना, सात मेंबर तक नहीं बनाएँगे, तो छह मेंबर तक बनाएँगे, तो इस बात को हम लोग हाईलाइट कर लेते हैं, इस बात का ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलो वेरी गुड, बात समझ में अच्छे से आ रही होगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही होगी, ठीक है। ऑर्गेनिक यार मतलब इस तरीके से पढ़ोगे मजा आएगा, ऑब्वियसली मजा आएगा, लेकिन हम लोग होमवर्क करते चलेंगे, सीखते चलेंगे तो नंबर भी बढ़ाएँगे, है ना, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं। और नोट्स मैं तुम्हें जिस फॉर्मेट में दे रहा हूँ उसी में दूँगा, वो हैंड रिटन नोट्स, इस पर थोड़ी सी राइटिंग बबलिंग सी होती है, लेकिन जब मैं वाले पीडीएफ नोट्स दूँगा तो वो तो तुम्हें अच्छे ही लगेंगे देखने में, ठीक है। मैं तुम्हारे लिए वो भी पैरेलल लिख रहा हूँ, बहुत मेहनत कर रहा हूँ, बस तुम लोग यार चैनल को पुश नहीं कर पा रहे हो, अभी तक हम लोग पच्चीस हजार भी नहीं पहुँच पा रहे, हद हो गई, ठीक है। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला, अब इसके एग्जाम्पल्स कर लेते हैं।
इसके एग्जाम्पल्स कर लेते हैं। तो मैं क्वेश्चन लिखता जा रहा हूं पहले, तुम आंसर लिखते जाओ और फिर हम लोग मिला लेंगे थोड़ी देर में। यहाँ पे रेडिकल है, रेडिकल यार दिख पा रहा है कि मार्कर मोटा करूं, मोटा कर दूं। रेडिकल बनाने के लिए मार्कर मोटा कर देता हूं, फिर लिखते समय पतला करना पड़ेगा, ये एक समस्या है। चलो कोई नहीं, समस्या का समाधान तो करना ही पड़ेगा कुछ ना कुछ। ठीक है, कोई फायदा नहीं हो रहा यार, लिखते समय पतला ही करना पड़ेगा और वैसे मोटा। तो चलो ठीक है, इससे बनाना। नंबर टू देखते हैं एग्जाम्पल, थोड़ा मोटा ही रख लेते हैं आराम से दिखे। तो हमने क्या किया, नंबर टू हमने लिया, यहाँ पर रेडिकल बना दिया। नंबर थ्री बनाते हो, मैं सारे क्वेश्चन डिस्कस करूंगा साथ में अभी, ठीक। या इन्हें नंबर वन टू थ्री की जगह एबीसीडी डालना है, मजा आएगा तुम्हें देख के, एबीसीडी डाल लेता है। इसे लिख लो, ए है ये, ये बी है, ये सी है, डी भी लिख देता हूं यहाँ पे। डी में क्या करें, पांच कार्बन ले लेते हैं। तो देखो क्या बनाएंगे भाई प्रोडक्ट इनके बनाते हैं। चलो टाइम लो, बनाओ प्रोडक्ट बनाओ आराम से, नोट करो प्रोडक्ट बनाओ। ध्यान रखना है कि प्रोडक्ट बनाते समय कि ये डाई रेडिकल्स हैं और इनकी हम क्या कराएंगे, इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन कराएंगे, इंटरमोलिकुलर रिएक्शन नहीं कराएंगे। जब तक रिंग साइज कितने का हो रहा है, रिंग साइज सिक्स मेंबर का हो रहा है, तब तक कोई दिक्कत नहीं है। तो पहले में देखो क्या करेंगे, पहले में देखो ये रेडिकल उठ के यहां आया, ये रेडिकल उठ के यहां आया, कितने लोगों ने प्रोडक्ट सही बनाया, आंसर करके बताएंगे। कमेंट करते जाओ, अगले का आंसर बताओ, कमेंट कर दो फटाक से, क्या आ रहा है अगले का आंसर। अगले का आंसर कितने लोगों का साइक्लोप्रोपेन आया वो प्लस वन कर देना भाई, अगर किसी ने कमेंट किया हो तो। ये इधर आ गया, ये इधर आ गया, आपस में जुड़ गए। ऐसे ये कितने कार्बन है, एक दो तीन चार, तो इसमें कितने मेंबर की रिंग बनेगी, फोर मेंबर की। इसमें कितने कार्बन है, पांच कार्बन, तो इसमें कितने मेंबर की रिंग बनेगी, पांच मेंबर की रिंग बन जाएगी। बन गई बढ़िया। कितने लोगों के पूरे सही हुए कमेंट करके बताओ जरा फटाफट। अभी तो ये शुरुआत है, हम लोग बहुत सारे क्वेश्चन करने वाले हैं, अभी ये शुरुआत है केवल, ठीक। नोट कर लिया होगा अब तो, आराम से लिखते चलो यार, बिल्कुल कोई जल्दी नहीं, आराम से करेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। पॉज कर लेना वीडियो अगर तुम्हें थोड़ा तेज लग रहा हो तो पॉज कर लेना। अगला क्वेश्चन लिखते हैं। ई के डी के बाद क्या आ गया, ई आ गया।
ई में क्या हुआ, ई में क्या हुआ, हम लोग बना ले कितने मेंबर करेंगे, एक और बना लेता हूं। तो इससे क्या बनेगा, एफ लिखते हैं, जी, एबीसीडी का ध्यान रखना यार, मेरी एबीसीडी थोड़ी गड़बड़ हो जाती है। सब लोग प्रोडक्ट बनाते हुए चलेंगे, और अब मत कहना कि एग्जाम्पल कम करा रहे हैं, क्वेश्चंस कम करा रहे हैं। जी के बाद एच भी लिख दूं, यहाँ जगह तो है यार थोड़ी सी खाली, चलो एच भी लिख देते हैं। प्रोडक्ट फटाफट जल्दी से आंसर बताओ भाई, अदरवाइज मैं लिखूंगा। जल्दी जल्दी आंसर करो, आंसर करना जरूरी है, मैं किनारे खड़ा हूं, सामने क्वेश्चंस लिखे हुए हैं, आंसर करना जरूरी है। और ऑर्गेनिक ग्रेजुअली आएगी ना, धीरे धीरे आएगी, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। लेकिन ये बात है कि नवंबर तक तो मैं बिल्कुल मैं प्रो लेवल पे ले जाऊंगा, ठीक है ना। तुम ऑर्गेनिक का क्वेश्चन देखोगे और हो जाएगा, खून में बहेगी ऑर्गेनिक तुम्हारे, कि तुम सो के उठोगे और सवाल लगा दोगे सही। गलत सवाल अगर ऑर्गेनिक रिवाइज करनी पड़ी, रटनी पड़ी तो, तो फिर बेकार हो गया पढ़ाना लिखाना, ठीक। ध्यान से करो। पहले का आंसर बताओ भाई क्या लिखा। ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया, ये फोर हो गया, ये फाइव हो गया, ये सिक्स हो गया। तो इस सिक्स मेंबर की रिंग बन गई, ये सिक्स मेंबर की रिंग बन गई। अगले में देखो ये रेडिकल उठ के यहां आया, ये यहां आया, हाफ हेडेड एरो बनाएंगे भाई लोग, है ना। तो ये डबल बॉन्ड बन गया। इसमें क्या हुआ, ये यहां आया, ये यहां आया, आया, तो इसमें बाईसाइक्लो कंपाउंड बना दिया। इसका नाम कमेंट कर सकते हो, इसका नाम कमेंट करना क्या है। चलो ये इधर आया, ये इधर आया। बाईसाइक्लो कंपाउंड्स के नाम एज सच तो सिलेबस में नहीं है, लेकिन फिर भी अगर कमेंट कर सकते हो तो पता है तो कर देना। इससे क्या बन गया, इससे ये बन गया, बन गया सबका ये। तो एस तक एग्जाम्पल हो गया, और भी कर रहे हैं अभी, करते जाएंगे एग्जाम्पल, चिंता मत करो। एच आई जे के जेड तक कर लें, <laughs> जेड तक करें, एबीसीडी याद रखना, जेड तक करेंगे, ठीक है एग्जाम्पल्स, ठीक। चलो नोट हो गया ये, ये नोट हो गया। अब आगे बात करें, चलो अगले पे चलते हैं। एच के बाद क्या आ गया, एच के बाद आया आई।
बढ़िया फिगर बनाना यार, मैं बोर्ड में बना रहा हूँ तब भी कोशिश कर रहा हूँ कि बढ़िया बनाऊँ। आई के बाद जे, आई के बाद जे। ये सवाल ध्यान से नोट करना, कार्बन खो ना जाए, है ना, कार्बन खोने नहीं चाहिए, कार्बन एकदम बराबर रहने चाहिए। तो जे हो गया ये। आई जे के बाद के, के बना लेते हैं। रेडिकल पहले ही लग गया अपने आप, अपने मन से नहीं लगना चाहिए भाई। के बना लिया, ठीक। के को थोड़ा सा बड़ी रिंग बना लेते हैं, के में थोड़ा एग्जाम्पल बदल लेते हैं, बड़ी रिंग बना लेते हैं। इसमें बड़ी रिंग कितने मेंबर की बना लें? आ, बड़ी रिंग बना लेते हैं, चलो ठीक है। लिखो तीनों के प्रोडक्ट, जल्दी जल्दी लिखो भाई, ड्राइंग बनाओ, प्रोडक्ट लिखते जाओ। मैं, मैं उम्मीद ये कर रहा हूँ कि तुम लोग मेरे साथ साथ पढ़ रहे हो और प्रोडक्ट बनाते हुए चल रहे हो, ऐसा नहीं कर रहे हो कि नहीं बना रहे हो, है ना। मैं देखो तुम्हारे लिए सब काम कर रहा हूँ, जो तुम्हें जरूरत है मैं वो करता जा रहा हूँ कि तुम्हारे नंबर ऑर्गेनिक में केमिस्ट्री में कटे ना, ठीक। अब इसमें देखो ना जरा, यहाँ पे रेडिकल कितने कार्बन पे है, वन, ये one two three four five six. तो अगर ये इससे जोड़ दें हम ऐसे करके तो छह मेंबर की रिंग एक बन जाएगी। और अगर ध्यान से तुम देखोगे तो दोनों तरफ से छह मेंबर की रिंग बनेगी। अगर तुम ध्यान से देख पाओगे तो दोनों तरफ से छह मेंबर की रिंग बनेगी। इधर से भी देख लो, टू, अरे सॉरी, इधर से भी देखो, इधर से कितने बनेगी, वन के बाद टू, टू के बाद थ्री, फोर, फाइव और सिक्स, इधर से भी आ गया, तो दोनों तरफ से छह छह मेंबर की रिंग बन रही थी, तो बढ़िया रहा। अब अगला, अगले में देखो ये रेडिकल है तो ये क्या बन जाएगा, ये इधर आएगा, ये इधर आएगा, तो ये क्या बन जाएगा, ये एसिटाइलिन बन जाएगा। बना, आसानी से बन रहा होगा। इतना एग्जाम्पल करा दूँगा ना कि बिल्कुल तुम्हारे दिमाग में बैठ जाएगा। अब अब क्योंकि रिंग साइज बड़ा है इसलिए ट्रिपल बॉन्ड रिंग में लग सकता है, अदरवाइज नहीं लगता, ठीक ठीक है। ये ट्रिपल बॉन्ड क्यों लगा, because the ring size is large, ring size, ring size is greater than Seven membered ring, seven membered ring, ठीक, इसलिए लग पाया। नोट करो भाई, अगर ये सिक्स मेंबर की रिंग होती तो ये ट्रिपल बॉन्ड नहीं लग पाता, क्योंकि जब रिंग का साइज बड़ा होता है तो फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ जाती है। मान लो अगर हम तीन मेंबर की या चार मेंबर की रिंग बना रहे हैं तो उसमें फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होगी, लेकिन जितनी रिंग की साइज बड़ी होती जाएगी उतनी फ्लेक्सिबिलिटी उसकी बढ़ती चली जाएगी। तो ये बन गया अपना, ठीक, ठीक है, नोट हो गया ये, आगे बढ़ सकते हैं, गुड टू गो, आराम से करो बिल्कुल, अब कोई टेंशन की बात नहीं है, ठीक। जे के बाद क्या आ गया, आई के बाद जे आया, जे के बाद के आया, के के बाद क्या आएगा, के के बाद आएगा एल, एल भी लिखते हैं। एल में क्या करें हम, आठ मेंबर की रिंग ले लें। धीरे धीरे तो मैं काम की बात पे ला रहा हूं मैं। के जे के एल के बाद आ गया एम, एम में छह मेंबर की रिंग ले आया मैं। अब इसके आंसर लिखते हैं पहले, फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो जब इसका आंसर लिखेंगे तो क्या लिखेंगे भाई, अभी हमने बताया क्या कि अगर सेवन मेंबर से ज्यादा बड़ी रिंग है तो क्या होगा, इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन होगी और ट्रिपल बॉन्ड बन जाएगा। ये इधर आया होगा और ये इधर आया होगा, ठीक, तो ट्रिपल बॉन्ड बन गया। लेकिन जब तुम छह मेंबर की रिंग में ट्रिपल बॉन्ड बनाने की कोशिश करोगे, छह मेंबर की रिंग में ट्रिपल बॉन्ड बनाने की कोशिश करोगे, तो ये तुमने मान लो कोशिश करी कि ये इधर आया और ये इधर आया, तो क्या बनाया तुमने इससे, ये बनाया। अब सिक्स मेंबर की रिंग में क्योंकि फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है इसलिए यहां पे एंगल स्ट्रेन बहुत ज्यादा होगा। यहां पे क्या होगा, एंगल स्ट्रेन होगा। क्या होगा, एंगल स्ट्रेन होगा। और एंगल स्ट्रेन होने की वजह से ये रॉन्ग बन गया, ये सही नहीं है, ठीक। अब अगर ये सही नहीं है तो इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन देख रहे हो इसमें फास्ट नहीं हो पा रही है, तो इसका हम क्या कराएंगे, इसका हम डायमराइजेशन कराएंगे। क्या कराएंगे, डायमराइजेशन कराएंगे। डायमराइजेशन में क्या होगा भाई कि ये रिंग अपने जैसी दूसरी सगी बहन से, रिंग से क्या किया इसने, मतलब ये डायमराइजेशन हुआ, ठीक। तो क्या बन गया इससे, इससे बना ये, अरे यार कोई भी डॉट लग जा रहा है वो रेडिकल दिख रहा है ना। जब ये बनाया तो हमें लगा अब तो काम बन गया हमारा, बोलो भाई तब तो लग रहा काम बनता हुआ। लेकिन अगर तुम ध्यान से देखोगे इस रिंग को, इस रिंग को जरा ध्यान से देखना, सेंटर वाली को, इस रिंग को देखोगे तो इसमें फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं, फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स है ना, तो ये कैसी हो गई, ये एंटी एरोमेटिक बन गई ring, ring became anti aromatic. ये कैसी बन गई, एंटी एरोमेटिक बन गई। जब ये एंटी एरोमेटिक बन गई तो नॉट पॉसिबल, क्योंकि ये तो स्टेबल ही नहीं होगी, नॉट स्टेबल, तो ये भी नहीं बनाएँगे। अब क्या करेंगे भाई, अब इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन नहीं हो रही है, डायमराइजेशन भी नहीं हो रहा है, तो क्या करेंगे, पहले ये नोट कर लो आगे यहाँ तक, फिर आगे चलते हैं। ऐसा क्वेश्चन कर रखा होगा ज्यादातर लोगों ने, फिर भी देख लो, अगर नहीं कर रखा तो हमें ये सोचना पड़ेगा अब कि जब हम लोग रेडिकल को डायमराइज करा रहे हैं तो जो बनने वाला प्रोडक्ट है क्या वो एरोमेटिक है, नॉन एरोमेटिक है, एंटी एरोमेटिक है, क्या है। और इस सब के लिए जीओसी की जरूरत पड़ेगी जो तुम्हें आनी ही चाहिए, उसमें कोई if but किंतु परंतु नहीं होना चाहिए, ठीक है। बात क्लियरिटी से समझ में आनी चाहिए तभी फायदा है, अदरवाइज कोई फायदा नहीं करने का, ठीक है। आगे बढ़े, आगे बढ़ सकते हैं। तो अब ये डायमराइजेशन भी नहीं हो रहा। जब डायमराइजेशन नहीं हो रहा है तो हम लोगों ने अपना पुराना क्वेश्चन दोबारा से लिख लेते हैं कि जब डायमराइजेशन नहीं हो रहा है तो क्या हो रहा होगा। तो भैया डायमराइजेशन के आगे देखो तो क्या करेंगे, ट्राइमराइजेशन करेंगे। क्या करेंगे, ट्राइमराइजेशन करेंगे। ट्राइमराइजेशन कैसे करेंगे, ट्राइमराइजेशन के लिए क्या करेंगे, जब ये ट्राइमराइज होगी तो मैं डायरेक्ट प्रोडक्ट बना सकता हूं क्या? देखना जरा, कोशिश करना समझने की, कोशिश करना भाई, कोशिश ही कर सकते हैं हम लोग, कोशिश एक आशा है। अब जरा इसे ध्यान से देखोगे तो बीच वाली रिंग देखो ट्राइमराइजेशन के बाद कैसी दिख रही है, ये तो एरोमेटिक दिख रही है, ये एरोमेटिक दिख रही है। अब अगर एरोमेटिक दिख रही है तो क्या हुआ इसका मतलब, इसमें ट्राइमराइजेशन हुआ, ये नॉर्मल रिएक्शन नहीं थी, इसे क्या होना चाहिए था, इसे ट्राइमराइज होना चाहिए था, और ट्राइमराइज होके ही ये सेटल डाउन हो पाएगी, अदरवाइज ये सेटल डाउन नहीं हो पाएगी। और ट्राइमराइजेशन कैसे हुआ, एक एक बॉन्ड को हमने क्या किया, आगे कर दिया। भाई इसके तीन मॉलिक्यूल्स बना लो इसमें, यहाँ पे क्या परेशानी इसमें, देखो इस तरह से बना लो इसे कि एक रेडिकल यहाँ पे, एक रेडिकल यहाँ पे, फिर एक रेडिकल यहाँ पे और एक रेडिकल यहाँ पे, फिर यहाँ पे बना लो, एक रेडिकल यहाँ पे, एक रेडिकल यहाँ पे, इससे इसे जोड़ो, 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 तो ये बन जाएगा यहाँ पर। ठीक है, तो ये एरोमेटिक बन गई, तो इसे हम यहीं पे रोक देंगे। ठीक है, ये क्या बन गई, ये एरोमेटिक बन गई। इसे दोबारा लिख देता हूं मैं, ये क्या बन गई, ये एरोमेटिक बन गई। ठीक है, बहुत बढ़िया, आसानी से बात समझ में आ गई। तो हम लोग कौन से एग्जाम्पल तक पहुंच गए, जे के एल कहाँ तक पहुंच गए थे यार, एम तक पहुंच गए। ठीक, बना लो, ड्रॉ कर लो इसे, जेड तक करने हैं। ठीक है, एम तक पहुंच गए हम लोग। एम के बाद एन एग्जाम्पल ले लें। चलो अगला देखते हैं, और ये बताते जाना कि कितने तुम्हें आ रहे थे, कितने सारे करे थे तुमने। एन नंबर ले लेते हैं। इसमें क्या किया हम लोगों ने कि एक बॉन्ड लगा दिया और यहाँ पर रेडिकल लगा दिए। अब जब इसे रेडिकल लगा दिए तो पहली चीज हम जो कराना चाहते हैं वो क्या कराना चाहते हैं, इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन कराना चाहते हैं। क्या कराना चाहते हैं, इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन कराना चाहते हैं। जब इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन कराएंगे तो क्या होगा, जब इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन कराओगे तो क्या होगा, ये रेडिकल उठ के यहां आएगा, ये उठ के यहां आएगा, ऐसे ही तो होगा। तो बनेगा क्या इससे, इससे ये बन जाएगा, जो कि कैसा है, एंटी एरोमेटिक है। तो एंटी एरोमेटिक है तो अनस्टेबल है, अनस्टेबल है तो बनाने का कोई फायदा नहीं है। जब अनस्टेबल है बनाने का फायदा नहीं तो हम इसका क्या करेंगे, डायमराइजेशन करेंगे। क्या करेंगे, डायमराइजेशन करेंगे। जब डायमराइजेशन करेंगे तो क्या बन जाएगा बेटा, डायमराइजेशन करेंगे तो ये बॉन्ड दो रिंग बन जाएंगी और तुम्हें तीन दिखाई देंगी। क्यों तीन दिखाई देंगी, तुम चाहो तो इसे हटा लो, ऐसे देख लो, ये यहां से जुड़ गया, ये यहां से जुड़ गया, यहां रेडिकल, यहां रेडिकल, यहां रेडिकल, यहां रेडिकल, ये इधर आया, ये यहां आया, ये यहां आया, ये यहां आया। तो इससे जो बना वो मैं बड़ा सा डिब्बा बना दूं एक और इसी में काट देता हूं, तो ये बन गया। ठीक, डायमराइजेशन होके ये बन गया। और ये स्टेबल है क्योंकि ये नॉन एरोमेटिक है, नॉन एरोमेटिक चीज के साथ कोई दिक्कत वैसी नहीं है। ठीक, ठीक है, यहां तक क्लियर है बात। अगला देखें, एन के बाद क्या आएगा, एन के बाद ओ आएगा, पहले ये नोट हो जाएगा तो फिर एन के बाद ओ भी आएगा। ठीक, चलो भाई, एन के बाद ओ, L M N O ठीक। तो ओ में हमने क्या किया, हमने बेंजीन बना ली और बेंजीन के साथ डायरेडिकल लगा दिया। अब बेंजीन के साथ डायरेडिकल लगाए, अगर ये आपस में कंबाइन हो जाए तो क्या बन जाएगा बताओ भाई, जल्दी से कमेंट करो, जल्दी से क्या बनेगा, फिर लिखूँगा मैं। एक सेकंड का टाइम दे रहा हूं, जल्दी से कमेंट करके बताओ कि क्या बनेगा इसमें। तो I hope तुम लोगों ने बता ही दिया होगा, मैं तो नहीं देख पा रहा हूं कि कमेंट तुमने किया या नहीं किया। तो ये कुछ ऐसा बन जाएगा जिसका नाम हम लोग सब जानते हैं, क्या है, बेंजाइन है। और बेंजाइन क्या है, ये तो इंटरमीडिएट है। इंटरमीडिएट है तो कैसा है, अनस्टेबल है। तो या तो ये डायमराइज होगा या ट्राइमराइज होगा। तो डायमराइजेशन के लिए लिख लेते हैं। जब ये डायमराइज होगा तो इसके पास ये रास्ता है, या फिर ये ट्राइमराइज होगा। ट्राइमराइजेशन वाला अपने आप लिखना है, मैं नहीं लिख रहा हूं, ठीक। या तो ट्राइमराइज होगा, ठीक। यहां तक बात क्लियर कट समझ में आनी चाहिए, इसमें कोई दिक्कत की बात होनी नहीं चाहिए, किसी को भी आराम से समझ में आनी चाहिए, ठीक। प्रोडक्ट बन जाएगा, कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं है, बिल्कुल आराम से बनेगा। ट्राइमराइजेशन में भी तीन रिंग बना देना, बीच वाली रिंग भी एरोमेटिक हो जाएगी, ठीक है। चलो बढ़िया। तो बेंजाइन हम नहीं बनाएंगे क्योंकि बेंजाइन क्या है, बेंजाइन हमारा इंटरमीडिएट है, बेंजाइन को बनाने का कोई तुक नहीं बनता है, इसलिए नहीं बनाएंगे। तो ओ पे आ गए, ओ के बाद आता है क्या, पी। चलो भाई आगे बढ़े, आराम से आगे बढ़ जाता है। ओ के बाद आ गया पी। पी का प्रोडक्ट तुम्हारे लिए घर से बनाना, मैं प्रोडक्ट क्वेश्चन लिख दे रहा हूं और कमेंट करके सब लोग ये बताएंगे कि ट्राइमराइजेशन का प्रोडक्ट बना पाए या नहीं बना पाए। मैंने फाइनल प्रोडक्ट लिख दिया, क्या होगा, ट्राइमराइजेशन होगा और इसका प्रोडक्ट घर पे बनाना, ड्रॉ द प्रोडक्ट, ठीक। प्रोडक्ट घर पे बनाएंगे, ठीक। अगला देखते हैं, अगला पी के बाद आया क्यू। क्यू में क्या हुआ, हम लोग कैपिटल लेटर लिख रहे हैं क्या, चलो कैपिटल में लिख देता हूं। पी के बाद आया क्यू। क्यू में हम लोग क्या बनाएंगे, क्यू में हम लोग बनाना चाहते हैं, मान लो कि हमने जैसे ये भी ले ली, अब इसमें यहां रेडिकल लगा लिया, यहां रेडिकल लगा लिया, अब ये कैसे कंबाइन हो। अब इसके पास कंबाइन होने के दो रास्ते हैं, या तो ये साइक्लाइजेशन कर ले, ये क्या कर ले, साइक्लाइजेशन कर ले, और साइक्लाइजेशन करके क्या बना दे, साइक्लोब्यूटीन बना दे। वन टू थ्री फोर। या फिर एक और इंटरेस्टिंग चीज ये कर सकता है, क्या कर सकता है इंटरेस्टिंग चीज, कि ये साइक्लाइजेशन ना करे, क्या करे इंटरेस्टिंग चीज ये करे कि ये रेडिकल यहां उठ के आए, ये एक आधा इधर चला जाए, आधा इधर आ जाए और ये यहां आ जाए। तो देखना इससे बना क्या, इससे क्या बन गया, ये इधर आ गया, ये इधर आ गया, तो इससे बन गई ब्यूटाडाइन। क्या बन गई, ब्यूटाडाइन बनी, जो कि ज्यादा फेवरेबल है, तो इसे हम मेजर लिखेंगे। ब्यूटाडाइन बन गई तो ये मेजर हो गई, ठीक है। इसमें तुम्हारे पास दो ऑप्शन थे, ये कैसा होगा, ये माइनर होगा क्योंकि फोर मेंबर की रिंग उतनी ज्यादा स्टेबल नहीं है। जब कोई ऑप्शन नहीं होगा तो फोर मेंबर की रिंग ही बनाएंगे, लेकिन अगर ब्यूटाडाइन बनने का ऑप्शन था तो हम ब्यूटाडाइन बनाएंगे क्योंकि इसमें रेजोनेंस हो रहा है और रेजोनेंस की वजह से क्या है, ये स्टेबल भी है, ठीक है। क्यू हो गया, नोट कर लो जल्दी से, है ना। अब तो तैयारी जोर शोर से चल रही होगी यार, है ना, तैयारी जोर शोर से ही चल रही होगी। अब तो धीमे पढ़ने का कोई मतलब ही नहीं बचा ना। किसी भी दिन बस अनाउंसमेंट आएगा कि जेईई मेंस की डेट्स आ रही हैं, ठीक है, और तुम्हें जान निकल जाएगी तुरंत ही। तुम सब लोग तभी पढ़ते हो जब डेट्स आ जाती हैं ना। और यार बताना कि और क्या-क्या जरूरत है तुम्हें, कुछ और जरूरत हो तो कमेंट करके जरूर बताना, मैं वो भी सीरीज करने की कोशिश करेंगे। PYQs कर रहे हैं 2021 के और वो जल्दी खत्म हो जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। चलो ये तो क्लियर है, ठीक। आगे बात करते हैं, क्यू के बाद पी, क्यू के बाद आ जाता है आर, पी क्यू के बाद आ गया आर। आर में भी एग्जाम्पल हमने ले लिया। बनाओ भाई प्रोडक्ट जल्दी से। रेडिकल दिख रहा है तुम लोगों को? मैं बड़ा कर दूं रेडिकल को थोड़ा, लो अब ठीक है। अरे यार बन जा बस, ठीक। चलो बनाओ प्रोडक्ट। इसमें भी क्या होगा, इसमें क्या होगा, ये इधर आया, ये इधर आया, ये इधर आया, ये इधर आया। प्रोडक्ट बनाओ जब तक। आर के बाद मैं एस लिख देता हूं, जब तक आर के बाद मैं एस लिख देता हूं, एस लिख दिया। आर बना लिया भाई प्रोडक्ट। आर बनाया, क्या बना, कमेंट करके नाम तो बता ही सकते हैं मेरे भाई, है ना, ठीक है। इसमें क्या होगा, आर के बाद एस बनाओ, एस में क्या होगा, तुम एस बनाओ जल्दी से, आंसर बताना पड़ेगा मेरे को, मेरे को कैसे पता होगा क्या हो रहा, मैं इतना तेज थोड़ी हूं तुम्हारे इतना, जल्दी बताओ।
आर के बाद एस में क्या होगा? एस में तुम्हें डमरू बनता हुआ दिख रहा है, देखो जरा ध्यान से कि ये इधर आ जाए, ये इधर आ जाए, ये इधर आ जाए, ये इधर आ जाए, आपस में जुड़ जाए तो क्या बन जाएगा बीच में? भोले बाबा का डमरू बन जाएगा। ठीक है, इस कंपाउंड का नाम कैसे लिखेंगे, इसका नाम बताना। देखते हैं कितने लोग तेज लोग हैं जिन्होंने नाम भी पढ़ा इनका। नेम बताना जरा इसका। क्वेश्चन मार्क का साइन अच्छा नहीं बना, वो बना देता हूं मैं। अच्छा ठीक है, नेम बताना इसका। आर एस के बाद आ गया टी। ए भगवान, पूरी ए बी सी डी आ गई हम लोगों को आज। जेड तक कुछ आए ना आए, ए से लेके जेड तक ए बी सी डी तो आई जाएगी ना, इतनी तो उम्मीद रख सकता हूं तुमसे कि ये तो आई जाएगा, है ना। चलो ठीक है, तो आर के बाद एस आ गया, एस के बाद आ गया टी। टी, टी पे क्या आया? टी को थोड़ा सा कठिन बनाते हैं। रेडिकल एक यहां पे ले लिया, ठीक, और एक रेडिकल यहां पे ले लिया और यहां पे डबल बॉन्ड लगा दिया। क्या बन सकता है बताओ भाई, क्या बन सकता है? कठिन सवाल, क्या बनेगा? सोचो सोचो सोचो, क्या बनेगा? कि प्लस वन लिखना अगर हमने गिनती नंबरिंग कर ली हो कि one two three four five six seven, plus one लिखना अगर नंबरिंग सही कर ली और प्लस वन लिखना अगर तुमने इसमें सेवन मेंबर की रिंग बनाई हो। कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने, महापुरुषों ने सेवन मेंबर की रिंग बनाने की कोशिश की, जो कि माइनर है। मेजर प्रोडक्ट कैसे बनाएंगे? तो मेजर प्रोडक्ट के लिए क्या करें, इसे रेजोनेट करा दें, क्योंकि सेवन मेंबर की रिंग तो हम बनाएंगे नहीं। जब इसे रेजोनेंस कराया तो क्या बन गया ये, एक दो तीन चार पाँच छः सात बन गए सात। तो रेडिकल आ गया यहाँ पे, यहाँ पे आ गया डबल बॉन्ड और एक रेडिकल यहाँ पे आ गया। ठीक, अब इसकी नंबरिंग कर लो बेटा जरा, एक दो तीन चार पाँच, और शानदार पांच मेंबर की रिंग कौन कौन बना पाए, कितने लोगों ने सही प्रोडक्ट बनाए, बिल्कुल कमेंट करके बताएं। सात मेंबर के प्रोडक्ट कितने लोग बना पाए? बढ़िया सवाल था ना, गुड क्वेश्चन, इसे स्टार लगा देता है, बढ़िया सवाल था। स्टार तो अपने पास अच्छा बना बनाया है, ऑटोमेटेड स्टार भी है अपने पास, तो मैं भूल जाता हूँ, इस पे स्टार लगा देता। ठीक, चलो अगला क्वेश्चन देख रहे हैं, अब तो मजा आ रहा होगा, धीरे धीरे क्वेश्चन का लेवल बढ़ता जाएगा, जेड तक पहुंचते पहुंचते एकदम ऊपर पहुंच जाएंगे क्वेश्चंस के। ठीक है ना भैया, रेडिकल का कॉम्बिनेशन तो अच्छे से आ ही जाएगा, आज कुछ हो ना हो रेडिकल कंबाइन तो करना सीख ही जाओगे।
ठीक है, चलो बेहतर, आगे बढ़ते हैं। आर एच टी के बाद आ गया यू फॉर अम्ब्रेला। यू देखते हैं, यू क्या ले लिया हम लोगों ने, यहाँ पे रेडिकल ले लिया। हम्म, रेडिकल इस बार तो दिख ही रहा होगा यार, ब्लैक बोर्ड पे वाइट डॉट तो दिखता ही है। सी ट्रिपल बॉन्ड ले लें और यहाँ पे सी एच टू रेडिकल ले लें, तो क्या होगा बताओ भाई। ये यहाँ पे आया, ये यहाँ पे आया, ये यहाँ पे आया और ये यहाँ पे आया, ऐसा आ गया। तो इससे जो कंपाउंड बना बच्चा लोग, तुम्हें कमेंट करना है कि ये कंपाउंड प्लेनर है या नहीं है, ये कंपाउंड प्लेनर है या नहीं, ये कमेंट करके बताओ कि दिस इज, थोड़ा नीचे कर लें क्या ऐसा, ठीक ऐसा कर लेते हैं, दिस इज प्लेनर और नॉट। कमेंट चाहिए मेरे को, तो मैं सवाल में देता जा रहा हूं, सवाल के अंदर सवाल है, ठीक है। चलो अगला, टी के बाद आ, यू के बाद आ गया वी, वी बनाता हूं। सवाल को और मुश्किल कर देता है तो मुश्किल कर देता है। अरे यार ये रेडिकल कहाँ से बन गया यहाँ पे, ये रेडिकल नहीं है, ये क्वेश्चन मार्क है, ठीक। तो यहाँ पे क्या आ गया, यहाँ पे एक पाई बॉन्ड आ गया, एक रेडिकल हमने लगाया। यहाँ से जरा मैं काउंटिंग कर लूं, बना लूं सवाल यार, सही बन नहीं रहा। रेडिकल एक यहाँ लगा देते हैं, एक, एक यहाँ लगा देते हैं, ठीक, बॉन्ड को, और इतना ही है सवाल, एक ही रेडिकल है। इसे कैसे बनाएंगे, इसे कैसे बनाओगे देखो भाई। अब ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए क्या करो, नंबरिंग करो। जैसे मैं नंबरिंग कर रहा था ना मन में धीरे धीरे बोल के, इसमें तुम भी करो नंबरिंग। 1 2 3 4 5 6 यहाँ पे आ गया, फिर 7 8 6 के बाद यहाँ से नंबरिंग कर लो, फिर से 1 2 3 4 5 6, ठीक, और एक कार्बन कम है यार इसमें, मेरी कैलकुलेशन के हिसाब से एक कार्बन और बढ़ा दूं इसमें, चलेगा ना इतना तो, इतना तो अफोर्ड कर ही सकता हूँ मैं, इरेज करना है कि नहीं, अलाउड है मेरे को ना। एक कार्बन कम बन गया, क्वेश्चन नया बना रहा हूँ तो इसलिए ऐसा। ठीक, तो ये नंबर आ गया कितना, यहाँ सिक्स आ गया, यहाँ पे सेवन आ गया। ठीक, तो क्या करेगा ये रेडिकल इस पे अटैक करेगा पाई बॉन्ड पे, ये पाई बॉन्ड आधा इधर टूटेगा आधा इधर चला जाएगा। फिर ये जो नया पाई बॉन्ड बना, ये जो रेडिकल यहाँ पे बना, ये इस पाई बॉन्ड पे अटैक करेगा और ये पाई बॉन्ड इधर टूट जाएगा और ये इधर आ जाएगा। तो दो छह मेंबर की रिंग बनती हुई दिख रही है, दो छह मेंबर की रिंग बनती हुई दिख रही है। देखो ध्यान से भाई कि दो छह मेंबर की रिंग बनती हुई दिख रही है। तो इधर से अगर हम एक छह मेंबर की रिंग बनाएं तो देखना जरा, ये छह मेंबर की रिंग में बन गई, यहाँ पे एक बॉन्ड छूट गया और इसे थोड़ा सा छोटा कर देते हैं जिससे कि बनाने में आसानी हो जाए। और यहाँ पे एक छह मेंबर की रिंग बन गई और यहाँ पे रह गया एक सी एच टू रेडिकल, ये बन पाया, देखो बन गया। अब ये रेडिकल क्या करेगा, ये रेडिकल अपने जैसे दूसरे रेडिकल से क्या करेगा, कंबाइन कर जाएगा और चार रिंग बन जाएंगी एक साथ। ठीक, सही है, समझ में आया। तो ये ऐसा भी हो सकता है कि रेडिकल एल्कीन पे अटैक करे और एल्कीन को फिर घूम के दूसरे एल्कीन पे अटैक करने जाना पड़े। ड्रॉ करो, बढ़िया सवाल, फिर से एक शानदार सवाल, ये कैसा शानदार सवाल। ठीक, स्टार लगा देता हूं इस पर। वी के बाद एच टी यू वी के बाद डब्ल्यू आ गया। चलो इसका एक भैया कर लेते हैं, पहले ये छाप लो, नोट कर लो आराम से। ठीक, ठीक है, चलो यू वी के बाद आ गया डब्ल्यू, क्या आया, डब्ल्यू आ गया। डब्ल्यू में क्या किया कि यहां पर रेडिकल लगा दिया और ये हो गया one two three four five six seven. अब तो तुम यार समझ गए मैं क्या करना चाह रहा हूं। इससे अटैक किस पे कराऊंगा, इस पे, और इसे तोड़ दूंगा। ठीक, तो क्या बन गया, छह मेंबर की रिंग बनी और एक सी एच टू फ्री बच गया। ये डायमराइज कर जाएगा, जो मैं उस पिछले वाले क्वेश्चन में बता रहा था उसका यहां पे लिख देता हूं, ये डायमराइजेशन होगा इसका, और क्या बन जाएगा, ये बन गया, बन गया प्रोडक्ट आसानी से बन गया, कोई दिक्कत नहीं है। डब्ल्यू के बाद क्या आता भाई, डब्ल्यू के बाद आता एक्स। चलो अगला करते हैं।
आगे बढ़ जा, गुड टू गो है, समझ में आनी चाहिए यार बात। अब तो मतलब ब्लैक स्क्रीन भी है ना, मजे आ रहे होंगे ब्लैक स्क्रीन पे तो। राइटिंग में मैंने ठीक ही ठाक लिख रहा हूँ यार, साफ तो लिख ही रहा हूँ, ठीक है। डब्ल्यू के बाद क्या आ जाएगा, एक्स। एक्स को देखो क्या बनाऊं, एक्स में ले लेते हैं P H three C radical, triphenyl methyl radical. अगर हमने इसे डायमराइज कराया तो क्या बनेगा, डायमराइजेशन से क्या होगा, ये बन जाएगा P H three C C P H three बन जाएगा। और ये जो होगा ये बहुत ही ज्यादा अनस्टेबल होगा ड्यू टू स्टेरिक हिंड्रेंस। कैसे स्टेरिक हिंड्रेंस आएगा मैं बताऊंगा। Unstable due to steric hindrance, ठीक। ये अनस्टेबल इसलिए होगा क्योंकि जो बेंजीन है ना, बेंजीन में क्या है, रिंग करंट्स हैं, तो वो रिंग करंट्स दोनों तरफ चलते हैं, रिंग के ऊपर भी चलते हैं और रिंग के नीचे भी चलते हैं। मतलब बेंजीन ऐसे प्लेन में है तो यहाँ पे रिंग करंट चल रहा है और यहाँ पे भी रिंग करंट चल रहा है। तो जब वो बहुत सारी आ जाएंगी तो क्या उनके रिंग करंट्स आपस में रिपेल करेंगे और इलेक्ट्रॉन क्लाउड को रिपेल करा देंगे। तो क्या होगा कि अगर हम इसे ड्रॉ करें तो हम इसे ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं क्या कि एक बेंजीन रिंग को ड्रॉ कर लें और यहाँ पे रेडिकल लगा के पीएच और पीएच लिख देते हैं यहाँ पे, जिससे ये रेडिकल यहाँ पे आया, ये यहाँ पे आया, ठीक। और ये रेडिकल यहाँ पे क्या आया, फिर ये, हम्म, चलो रेजोनेंस पूरा ना बनाऊं ना मैं, रेजोनेंस पूरा नहीं बनाता हूँ, ठीक। तो ये यहाँ आया, ये यहाँ आ गया, ऐसा कर देते हैं डायरेक्टली। ये यहाँ आ गया, ये डबल बॉन्ड पीएच और पीएच आ गया, ठीक। यहां तक बात क्लियर हो पाई कि ये रेजोनेंस करके यहां तक आ गया। अब ये अपने जैसे दूसरे रेडिकल के साथ या तो कंबाइन कर ले या फिर पी पी एस थ्री के साथ कंबाइन कर ले, P S three C radical के साथ ये कंबाइन करके क्या बना दे, ये इसके साथ कंबाइन करके क्या बना दे, यहाँ पे पी एच आ गया, यहाँ पे पी एच आ गया और यहाँ पे आ गया C P H P H और पी एच। ये मेजर बन गया इसका। और इसका जो डायमराइजेशन वाला प्रोडक्ट होगा वो कैसा होगा, वो माइनर होगा, वो माइनर होगा। बना के दिखा देता हूं मैं, अगली स्लाइड पे बना दूं या ऐसी बना दूं, इसे ऊपर कर दूं थोड़ा सा, अरे सॉरी, इसे थोड़ा ऊपर कर देता हूं, अरे यार क्या हो रहा, रुक जाओ, अच्छा पहले तुम लिख लो यार इतना ही, अगले पेज पे ही बनाऊंगा मैं, ऊपर नहीं जा रहा मेरे से, ठीक है। तो इसे ऊपर अगर कर दे थोड़ा सा, तो इसका डायमराइजेशन प्रोडक्ट देखो कैसा बनाएंगे, देखना जरा भाई। ये यहाँ से आ गया, ओहो, इसका डायमराइजेशन प्रोडक्ट बना देते हैं, ठीक। डायमराइजेशन, यार बोर्ड मेरे लिए थोड़ा नया है तो इसमें अगर थोड़ा फंबल हो तो वो चलता है ना उतना, तो तुम लोगों की तरह प्रो लेवल पे तो हूं नहीं मैं बोर्ड के यार, है ना, तो कुछ कुछ फंबल हो ही सकता है मेरे से, और इतना मेरे को परमिशन है, ठीक है। तो ये डायमराइजेशन वाला प्रोडक्ट है, क्या है, डायमराइजेशन वाला है, और ये कैसा है, माइनर है, ठीक, ठीक है। तो एक्स तक पहुंच गए, वाई जेड और बचे हैं, वाई जेड और कर लेते हैं, तो वाई पे चलते हैं। बात समझ में आ गई, आगे बढ़ जाए, ठीक है। तो ये स्लाइड तो समझ में आ गई ना पूरी, इसे थोड़ा छोटा कर दूं क्या, इसे थोड़ा छोटा कर दूं, देखो तो पूरी समझ में एक साथ दिखाई दे जाएगी, ठीक है, ठीक है ना, थोड़ा क्लमजी सा हो गया लेकिन दिख जाएगी, ठीक। चलो अब आगे बात करता हूं। एक्स के बाद वाई का नंबर आ गया, और वाई में हमने क्या किया, हमने कुछ नहीं करना था, हमने सीधे सात मेंबर की रिंग ले ली, और इसमें हम क्या करेंगे, इसमें इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन नहीं होगी। क्यों? क्योंकि ये वन टू तीन चार पाँच सिक्स सेवन, तो ये क्या होगा, कोई रिएक्शन नहीं होगी, no intramolecular reaction as the ring will become seven member, ठीक। तो लिख देते हैं no intramolecular reaction will take place, no intramolecular reaction will take place because the ring size becomes seven. ठीक, रिंग साइज सेवन मेंबर का बन रहा है, इसलिए हम लोग इसे नहीं बनाएंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं इसमें। अगला रेडिकल देखते हैं, ठीक। चलो वाई के बाद जेड, लास्ट एग्जांपल देख लेते हैं।
ठीक है, लास्ट रेडिकल देख लेते हैं, बना लो पहले, फिर लास्ट देखते हैं। वाई के बाद जेड पे आ जाते हैं। और जेड क्या कह रहा है, जेड बेहतरीन सवाल है, इंपॉर्टेंट भी है, तो डबल स्टार लगाना बनता है इस पे, तो मैं लगा देता हूँ दो तीन स्टार। इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट का मतलब इंपॉर्टेंट होता है, ठीक। तो इसमें क्या हुआ, इसमें हमने क्या लिया, फिनॉल लिया और फिनॉल के साथ इधर टर्शरी ब्यूटाइल लगा दिया। और ऑर्थो पे टर्शरी ब्यूटाइल लगाने का मतलब क्या है, ऑर्थो पे टर्शरी ब्यूटाइल लगाने का मतलब यह है कि हम ऑर्थो पोजीशंस पे स्टेरिक हिंड्रेंस प्रोवाइड कर रहे हैं, जिससे रेडिकल डायमराइज आसानी से डायरेक्टली ना हो पाए। तो इसे बनाएँगे कैसे, इसकी रिएक्शन पहले करा दें NaOH से, और फिर के थ्री एफ ई सी एन सिक्स के साथ इसे क्या कर दें, ऑक्सीडाइज करा दें। किससे करा दें, के थ्री एफ ई सी एन सिक्स के साथ इसकी रिएक्शन करा दें, ठीक। तो इससे जो बन जाएगा रेडिकल वो क्या बनेगा, उससे ये रेडिकल बनेगा, ये रेडिकल बनेगा, देखा। तो क्या होगा, ये डायरेक्टली डायमराइज नहीं हो सकता, क्यों, क्योंकि ऑर्थो पोजीशंस पे टर्शरी ब्यूटाइल ग्रुप लगे हुए हैं। तो हम ये लिख सकते हैं क्या कि dimerization product is not possible, dimerization product is not possible because of presence of tertiary butyl group, tertiary butyl group, tertiary butyl group की वजह से क्या होगा कि डायमराइजेशन प्रोडक्ट ऐसे नहीं बनेगा। अगर डायमराइजेशन प्रोडक्ट ऐसे नहीं बन रहा तो क्या कराएँगे हम, रेजोनेंस कराएँगे। हम रेजोनेंस तो करा ही सकते हैं, पहले ये नोट कर लो, फिर रेजोनेंस भी कराते हैं। तो डायमराइजेशन क्यों नहीं हो रहा ये समझ में आ रहा है? डायमराइजेशन इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि टर्शरी ब्यूटाइल जो दोनों हाथ करके ऐसे लगा हुआ है, ये क्या कर रहा है, ये स्टेरिक हिंड्रेंस प्रोवाइड करेगा और ओ के रेडिकल को उसे जुड़ने नहीं देगा, और ओ रेडिकल डायरेक्टली जुड़ के भी क्या कर लेंगे यार, क्यों, क्योंकि ओ रेडिकल जब जुड़ेगा तो परऑक्साइड बना देगा, और परऑक्साइड के साथ तो लफड़ा है, परऑक्साइड तो देखते ही टूट जाएगा, ठीक है ना। चलो आगे बात करते हैं। तो इसका अगर हम वो बना दें, रेजोनेंस स्ट्रक्चर बना दें, तो ओ रेडिकल यहाँ पे, अरे, और यहाँ पे टर्शरी ब्यूटाइल लगा हुआ है, ठीक।
हम्म, मैं इरेज करके ही बना दूं इसे, ठीक। तो ये रेजोनेंस करके नीचे आया, ये यहां आया और ये यहां पहुंच गया। तो रेजोनेंस करके क्या बन गया, ये डबल बॉन्ड आ गया, ये डबल बॉन्ड आ गया और यहां पे आ गया रेडिकल, ठीक। अब ये रेडिकल क्या कर सकता है, ये रेडिकल डायमराइज हो सकता है, क्योंकि अब इसके पास टर्शियरी ब्यूटाइल का स्टेरिक हिंड्रेंस नहीं है, तो ये क्या करेगा, ये डायमराइज हो जाएगा। इसका क्या होगा, डायमराइजेशन होगा, और डायमराइज होके बनाएगा क्या यार, ये डायमराइज होके देखो कुछ ऐसा बना देगा, ऐसा बन जाएगा ये डायमराइजेशन होके, नोट कर लो ये। और ये बन जाएगा आसानी से, क्यों, क्योंकि ये फर्दर टॉटोमराइज हो सकता है। ये फर्दर क्या हो सकता है, टॉटोमराइज हो सकता है। यहाँ पे एच है, यहाँ पे एच है, तो ये टॉटोमेरिज्म कर सकता है और फिर से फिनॉल में कन्वर्ट हो सकता है। तो ये फाइनली क्या बना देगा, ये फाइनली जो बनाएगा वो ये बना देगा। देखो ये फिनॉल बन गया, ये बन गया फाइनल प्रोडक्ट। ये क्या बन गया हमारा, ये फाइनल प्रोडक्ट है। बढ़िया लगा एग्जाम्पल, मुश्किल था थोड़ा, समझ में आया। तो इस तरह से हम लोगों ने क्या कर लिया, रेडिकल को कंबाइन करना सीख लिया। रेडिकल को क्या करना सीख लिया हम लोगों ने, रेडिकल को कंबाइन करना हम लोगों ने सीख लिया, ठीक। रेडिकल को कंबाइन करना हम लोगों ने सीख लिया। अब आगे बात करते हैं और रेडिकल को हम लोग डिसप्रोपोर्शनेशन करते हैं, ठीक है। तो आगे चल रहे हैं, पहले ये ड्रॉ कर लो यार, ये थोड़ा बड़ा फिगर है, आराम से सही सही ड्रॉ कर लो। मैं नोट्स तो भेज ही रहा हूँ, पीडीएफ नोट्स वाले जरूर डाउनलोड कर लेना, कुछ मिसमैच हो रहा हो तो मिला जरूर लेना यार, कर लेना ढंग से, अदरवाइज दिक्कत होगी, क्योंकि ये नोट्स तो मतलब नहीं मिलेंगे ना तुम्हें, नोट्स तो वही वाले मिल रहे हैं पीडीएफ, और वो मेरे को समझ में आ रहा है कि वो ज़्यादा बेहतरीन है तुम्हारे लिए, ज़्यादा साफ सुथरे लिखे हुए हैं, बोर्ड वाले नोट्स तो उतने साफ सुथरे हैं ही नहीं, है ना। चलो ठीक है, समझ में आ रही बात सबको, हर मतलब जो कब से कम पढ़ा लिखा हो उसे भी ये बात समझ में आनी चाहिए, तब मजा आएगा, है ना। चलो आगे बात करते हैं, नोट कर लिया ना ये। अब अगली रिएक्शन टाइप लिख रहे हैं, नंबर टू पे पहुंच गए हैं हम लोग, लिख रहे हैं डिसप्रोपोर्शनेशन। डिसप्रोपोर्शनेशन, डिस्प्रोपोर्शनेशन का मतलब क्या होता है? डिस्प्रोपोर्शनेशन का मतलब होता है सेल्फ ऑक्सीडेशन रिडक्शन, ये तो हम बात जानते ही हैं। इसका मतलब क्या है? सेल्फ ऑक्सीडेशन रिडक्शन, ये सेल्फ ऑक्सीडेशन रिडक्शन है, ठीक। सेल्फ ऑक्सीडेशन रिडक्शन का अगर हम बेस्ट एग्जांपल लें तो हम एग्जांपल क्या ले सकते हैं कि हमने मान लिया कि जैसे कॉपर टू प्लस है, कॉपर प्लस वन है, ठीक, कॉपर प्लस वन है, वो किसमें कन्वर्ट हो जाए? सी यू में और सी you two plus में। तो यहाँ से यहाँ इसका क्या हुआ? ऑक्सीडेशन हुआ, हुआ increase in oxidation number is oxidation. और यहाँ से यहाँ क्या हुआ इसका? यहाँ से यहाँ क्या हुआ? रिडक्शन हुआ। तो डिस्प्रोपोर्शनेशन क्या होगा? Self oxidation reduction. जैसे अगर हम रेडिकल के केस में करना चाहें तो रेडिकल के केस में कैसे करेंगे? रेडिकल के केस में ये पहला एग्जांपल लिख लेते हैं, इसे दूसरा मान लेते हैं। रेडिकल केस में मान लो हमने ले लिया C H three C H two radical. अब ये क्या करे, ये कंबाइन तो हम कर ही चुके हैं, डिस्प्रोपोर्शनेट भाई अगली क्लास में इसकी जरूरत पड़ेगी इसलिए ध्यान रखना। तो डिस्प्रोपोर्शनेशन में क्या हो, ये इस एच को ले ले, ये इधर चला जाए, एक इलेक्ट्रॉन इधर आए, ये इधर आ जाए, तो ये क्या बन गया, ये बन गया C H three single bond C H three plus बन गया C H two double bond C H two, ठीक। तो क्या हो गया इसका, क्या हुआ, इसने हाइड्रोजन ले लिया तो इसका क्या हो गया, इसका हो गया रिडक्शन, ठीक। और इसने क्या किया, इसने हाइड्रोजन छोड़ दिया तो इसका क्या हो गया, इसका हो गया ऑक्सीडेशन, ठीक है। सिंपल बात है, आसानी से समझ में आनी चाहिए, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। मेन बात थी रेडिकल के कॉम्बिनेशन के बहुत एग्जाम्पल हो सकते हैं, डिस्प्रोपोर्शनेशन के ज़्यादा एग्जाम्पल होंगे नहीं, थोड़े से एग्जाम्पल करने हैं तो दो चार एग्जाम्पल कर लेते हैं, ठीक। इन्हें भी ए बी सी डी डाल लिया, नंबर वन टू थ्री से कंफ्यूजन ना बढ़े इसलिए नंबर ए बी सी डी कर लेता है। A B for boy, C for बिल्ली, है, ठीक है ना। चलो नोट कर लिया, ये हो गया होगा नोट अब तो। अब अगला एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं सी, कि अगर हम मान लो साइक्लोपेंटाइल ले लें तो ये क्या करेगा, ये दूसरे साइक्लोपेंटाइल से क्या करेगा, हाइड्रोजन को नोच लेगा, ये इधर आ गया, ये इधर चला गया, ये इधर आ गया, तो क्या बन गया, एक तो साइक्लोपेंटेन बन गया पूरा और एक साइक्लोपेंटीन बन गया। तो ये तो मतलब सिंपल है एग्जाम्पल, ठीक है ना। और पाई बॉन्ड ये मत कहना कि यार जहाँ लगाया वहाँ नहीं यहाँ लगाओ, एक ही बात थी वो तो, ठीक है चलो फिर भी ठीक।
सही है, कोई दिक्कत नहीं, इसमें तो कोई प्रॉब्लम होगी नहीं, ठीक। अब एक दो इंपॉर्टेंट बात लिख लेते हैं जरूरी, सॉरी एक दो इंपॉर्टेंट बात जरूरी लिख लेते हैं, तो उसके लिए हम स्टार लगा लेते हैं और जरूरी बात लिख लेते हैं, बहुत जरूरी, बहुत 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 जरूरी। क्या कि tendency of combination of radical क्या होती है? Tendency of combination of radical क्या होती है? Tendency of combination of radical क्या होगी? सबसे तेज कौन कंबाइन करेंगे? जो सबसे कम स्टेबल होंगे, ठीक। और जो स्टेबिलिटी ऑफ रेडिकल है वो कैसी होती है? स्टेबिलिटी ऑफ फ्री रेडिकल्स क्या होती है? स्टेबिलिटी ऑफ फ्री रेडिकल होती है क्या? Three degree greater than two degree greater than one degree. तो कंबाइन वो जल्दी करेगा जो कम स्टेबल होगा, सही बात है कि नहीं? बोलो, कंबाइन वो जल्दी करेगा जो कम स्टेबल होगा। तो एक पॉइंट और यहीं पे लिख दूं, इसी पेज में जगह है क्या? है तो लिख देता हूं। डिस्प्रोपोर्शनेशन टेंडेंसी क्या होगी? डिस्प्रोपोर्शनेट थ्री डिग्री वाले ज्यादा करेंगे, तो लिख देता हूं डिस्प्रोपोर्शनेशन टेंडेंसी, प्रोपोर्शनेशन टेंडेंसी लिखें तो वो भी थ्री डिग्री की ज्यादा होगी टू डिग्री से, और टू डिग्री की ज्यादा होगी वन डिग्री से, ठीक। नोट कर लो भाई जल्दी से, बात समझ में आनी चाहिए यार आराम से, कोई इसमें प्रॉब्लम तो नहीं आनी चाहिए, कैसे भी किसी भी तरह की उलझन परेशानी मुश्किल दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलो अब आगे बात करते हैं, ठीक है। तो डिस्प्रोपोर्शनेशन टेंडेंसी बढ़ गई, तो थ्री डिग्री के डिस्प्रोपोर्शनेट होने की टेंडेंसी बढ़ गई, तो अगर हम थ्री डिग्री रेडिकल ले लें, डी ऑप्शन ले लेते हैं अपना, डी एग्जाम्पल ले लेते हैं कि अगर हम टर्शरी ब्यूटाइल रेडिकल ले लें तो ये डाइमराइज नहीं होगा जल्दी से, माइनर होगा। क्यों? ड्यू टू स्टेरिक हिंड्रेंस, ठीक। ये क्या करेगा? ये डिस्प्रोपोर्शनेट कर जाएगा। क्या कर जाएगा? डिस्प्रोपोर्शनेट। डिस्प्रोपोर्शनेट करेगा तो क्या बनाएगा? एल्केन बनाएगा और आइसो ब्यूटीन बना देगा, ठीक। डिस्प्रोपोर्शनेट करेगा तो क्या बनाएगा? एल्केन बनाएगा और आइसो ब्यूटीन बना देगा, ठीक, सही है। और एग्जाम्पल लिख लेते हैं, इसे नोट कर लो, दो चार एग्जाम्पल और कर लेते हैं हम लोग, एग्जाम्पल्स की तो कोई कमी नहीं है, जितने चाहो उतने कर लो, ठीक है।
तो डी तक हो गया, ई पे पहुँचे, ये हो गया, ई पे पहुँचता है। अगर हम मान लो सिंपल ले लें एग्जांपल ऐसे ही, ठीक, सिंपल एग्जांपल ले लें तो छोटा ही ले लेते हैं, बड़ा नहीं बनाते, छोटा ले लेते हैं। अगर हम एक सिंपल एग्जांपल ले लें तो क्या करेगा, ये आपस में दो जुड़ जाएँगे तो छह मेंबर की रिंग बन जाएगी, या फिर डिस्प्रोपोर्शनेट करेंगे तो ये तो बना पा रहे हो, ये तो अब आसान है। इससे क्या क्या बन सकता है, इससे केवल डिस्प्रोपोर्शनेशन प्रोडक्ट बनाओ। डिस्प्रोपोर्शनेशन बहुत बड़ी स्पेलिंग है यार, है ना, डीपी लिख दें क्या इसे, डिस्प्रोपोर्शनेशन प्रोडक्ट। तो डिस्प्रोपोर्शनेशन प्रोडक्ट क्या क्या बन सकता है, एक तो सीधे एल्केन बन जाए, दूसरी एक ये एल्कीन बन जाए, और एक कौन सी एल्कीन बन जाए, ये वाली। मेजर कौन होगी, ये मेजर होगी, क्योंकि स्टेबिलिटी ऑफ एल्कीन देखेंगे तो ये मेजर बनेगा, ठीक है। ई के बाद एफ आ गया, एफ के बाद आएगा जी। चलो भाई आगे लिखते चलो, आराम से लिखो यार, कोई दिक्कत नहीं है, हम लोगों को पढ़ना है फोकस होके यार। अब <laughs> कभी मूड होगा तो फिर मैं बताऊँगा तुम्हें कि कॉलेज लाइफ कैसी होती है, मेरी कॉलेज लाइफ कैसी थी, कभी मूड होगा तब बताएँगे, अभी नहीं, आज नहीं, आज पहले पढ़ लेते हैं फोकस करके, है ना। चलो कमेंट करके बताना अच्छा कितने लोगों को कहानी सुननी है, <laughs> ठीक है। देखते हैं यहाँ तक के वीडियो तक कोई पहुँचा भी है नहीं, घंटे से ज़्यादा हो गया है तो यहाँ तक कोई पहुँच भी पाया कि नहीं, और कितने लोगों को कहानी सुननी है कमेंट करके बताना, ठीक है। चलो अब एफ के बाद आ गया जी, एफ के बाद आ गया जी। जी पे हम लोगों ने क्या करा कि सी एस थ्री रेडिकल ले लें। अब सी एस थ्री रेडिकल के पास केवल एक ही ऑप्शन है कंबाइन होने का, can not undergo disproportionation, लिख लेना इसे हाईलाइट करके, can not undergo, DP लिख दूँ क्या, डिस्प्रोपोर्शनेशन, ठीक, can not undergo disproportionation, ठीक। इसके बाद ई एफ जी के बाद आ गया एच फॉर हॉर्स। तो इसका हम अगर डिस्प्रोपोर्शनेशन प्रोडक्ट बनाएँगे तो कितने डिस्प्रोपोर्शनेशन प्रोडक्ट बनेंगे ये बता दो बस हमें, कमेंट करके बताओ कि कितने डिस्प्रोपोर्शनेशन प्रोडक्ट बनेंगे, ये इंपॉर्टेंट है। मैं इसे श्रीमान स्टार को ही बुला लेता हूँ, भैया लग जाओ यहाँ पे आके। कितने डिस्प्रोपोर्शनेशन प्रोडक्ट बनेंगे, जो सही आंसर कर दे वो तो चीता है। फिर कितने, how many disproportionation product, how many DP products, डीपी क्या पूरा ही लिख देता हूँ, इसमें डीपी क्या लिखूं, डिस्प्रोपोर्शनेशन प्रोडक्ट्स। तो कितने लोग बना पाए कमेंट करके बताना कि सर हम लोगों ने ये दोनों बना लिए थे। ठीक, अब एक ये बन गया, ये ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म भी शो करेगा, तो दो बनेंगे ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म जिसमें से एक ऑप्टिकली एक्टिव होगा, तो इससे टोटल तीन बनेंगे, तो टोटल प्रोडक्ट आ जाएँगे कितने, टोटल आ जाएँगे कितने, वन प्लस थ्री यानी कि फोर प्रोडक्ट्स। ठीक, ज्योमेट्रिकल प्लस ऑप्टिकल अगर इसके काउंट कर लोगे, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म भी ये शो करेगा, ठीक, तो इससे टोटल चार प्रोडक्ट बन जाएँगे। ठीक, सही है, मैं ये मान लेता हूं कि यहां तक बात समझ में आ गई। अब हम लोग लास्ट पॉइंट पे आ गए हैं आज की क्लास के, क्या कि रीअरेंजमेंट होता है या नहीं होता है रेडिकल्स का, वो भी देख लेते हैं। तो नंबर थ्री पे आ जाते हैं, ये नोट कर लो। इसका तो ज्योमेट्रिकल आइसोमर बना लोगे ना यार, इसका ज्योमेट्रिकल आइसोमर कैसे बनाएँगे, देखो अगर इसका ज्योमेट्रिकल आइसोमर बनाना हो तो कैसे बनाएँगे, ये कैसी फॉर्म है, ये सिस फॉर्म है, इसकी ट्रांस कैसी होती है, ये ट्रांस फॉर्म है इसकी, और जो ऑप्टिकली एक्टिव है ये ऑप्टिकली एक्टिव है, और ये कैसी ऑप्टिकली इनएक्टिव है। ठीक है, यहाँ कार्बन कैसे काउंट करो, कार्बन गिनती कर लोगे यार जो पहली बार देख रहा हूँ उसके लिए। वैसे तो अगर तुमने जीओसी आइसोमेरिज्म कर रखी है तो उतनी समस्या आएगी नहीं। ठीक, तो ये फ्लिप्ड है, ऐसे करके घुमा दिया पकड़ के ऐसे, ऐसे करके। ठीक, चलो अब आगे बात करते हैं, ये तो पुरानी बात है आइसोमेरिज्म की, ये तो आती है। इसके बाद बात करते हैं हम लोग रीअरेंजमेंट की। हेडिंग डाल लेते हैं रीअरेंजमेंट नंबर थ्री। रीअरेंजमेंट मैंने इतना सही लिखा था, A double R A N G E M E N T, last में गड़बड़ हो गया इसलिए गड़बड़ हो गया। रीअरेंजमेंट क्या होता है, फ्री रेडिकल जो होते हैं जनरली रीअरेंज नहीं होते हैं। फ्री रेडिकल को रीअरेंज करना बहुत ही मुश्किल काम है, कुछ कुछ स्पेशल केसेस में रीअरेंज होते हैं। In general free radical rearrange नहीं हो सकते हैं क्योंकि उनके रीअरेंजमेंट में जितनी एनर्जी रिलीज होनी चाहिए उससे ज्यादा बॉन्ड ब्रेकिंग में खर्च हो जाती है। ठीक है, तो लिख दें in general do not rearrange, बाकी डिटेल मैंने कॉपी में नोट्स में मिल जाएगा। In general Do not rearrange, ठीक, इन जनरल रीअरेंजमेंट नहीं होता है, ठीक। कार्बोकैटायंस में रीअरेंजमेंट होता है, ठीक। ये क्या करते हैं, रीअरेंज नहीं होते हैं, they can undergo resonance, they can undergo resonance. तो क्या हम एक भी एग्जांपल ऐसा नहीं लिख सकते जिसमें ये रीअरेंज हो रहा हो? हम एक भी एग्जांपल ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते कि जिसमें ये रीअरेंज हो रहा हो? हम लोग बिल्कुल लिख सकते हैं इसमें रीअरेंजमेंट का एग्जाम्पल देख लेते हैं, ठीक। जैसे अगर हम एक एग्जाम्पल ले लें कि C H three, C H two, C H two, sorry यहाँ पे सी एच टू रहने की जगह सी एच लिख लेते हैं, सी एच सी एल और यहाँ पे लिख देते हैं सी एच टू रेडिकल। ये रेडिकल रीअरेंज हो जाता है और ये रेडिकल रीअरेंज होके क्या बना देता है, C H three C H radical. Exceptional case है भाई, कोई दिल से मत लगाना इसे, है ना, इसे दिल से लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक। ठीक है, तो ये रीअरेंज नहीं होता है, ठीक, इन जनरल रीअरेंज नहीं होते हैं। यहां तक हम बात रखते हैं अपनी, और यहां तक हम लोगों ने तीन टाइप की रिएक्शंस पढ़नी थी जिन्हें हम लोगों ने सुरक्षित कंप्लीट कर लिया। I hope तुम्हें लेक्चर पसंद आया होगा, और पसंद आया है तो ज़्यादातर लोगों तक ये लेक्चर पहुंचना चाहिए। कोटा वालों तुम्हारी जिम्मेदारी है कि पूरे कोटा में पहुंचना चाहिए मुझे, ठीक है ना। चलो मिलते हैं हम लोग, तब तक के लिए thank you very much, take care, bye bye. अगली रिएक्शन हम लोग जो करने वाले हैं नेक्स्ट क्लास में, स्टे ट्यून्ड, हम लोग वुर्ट्ज़ रिएक्शन से शुरू करेंगे और अगली क्लास पूरी पूरी वुर्ट्ज़ रिएक्शन पे ही डेडिकेटेड होगी। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you very much, take care, bye bye. ध्यान रखो, खूब सारी पढ़ाई करते रहो और चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते रहना है, ठीक है।